हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको RAVIVAAR VRAT की कथा सुनाने जा रही हूँ, तो चलिए कथा को सुनते हैं। प्राचीन काल में किसी नगर में एक वृद्धा रहती थी। वह प्रत्येक रविवार को सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर आँगन को गोबर से लीपकर स्वच्छ करती थी। उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करने के बाद भोजन तैयार कर भगवान को भोग लगाकर ही स्वयं भोजन करती थी। भगवान सूर्यदेव की कृपा से उसे किसी प्रकार की कोई चिंता व कष्ट नहीं था। धीरे धीरे उसका घर धन धान से भर रहा था। उस वृद्धा को सुखी होते देख उसकी पड़ोसन उससे बुरी तरह जलने लगी। वृद्धा ने कोई गाय नहीं पाल रखी थी, अतः रविवार के दिन घर लीपने के लिए वह अपनी पड़ोसन के आँगन में बंधी गाय का गोबर लाती थी। पड़ोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाय को घर के भीतर बाँध लिया। रविवार को गोबर न मिलने से वृद्धा अपना आँगन नहीं लीप सकी। आँगन न लीप पाने के कारण उस वृद्धा ने सूर्य भगवान का भोग नहीं लगाया। उस दिन स्वयं भी उसने भोजन नहीं किया। सूर्यास्त होने पर वृद्धा भूखी प्यासी सो गई। इस प्रकार उसने निराहार व्रत किया। रात्रि में सूर्य भगवान ने उसे स्वप्न में दर्शन दिए और व्रत न करने तथा उन्हें भोग न लगाने का कारण पूछा। वृद्धा ने बहुत ही करुण स्वर में पड़ोसन के द्वारा घर के अंदर गाय बांधने और गोबर न मिल पाने की बात सूर्यदेव को बता दी। सूर्य भगवान ने अपनी भक्त की परेशानी का कारण जानकर उसके सब दुख दूर करते हुए कहा, हे माता, हम तुमको एक ऐसी गाय देते हैं जो सभी इच्छाएँ पूर्ण करती है, क्योंकि तुम हमेशा रविवार को पूरा घर गाय के गोबर से लीप कर भोजन बनाकर मेरा भोग लगा कर ही स्वयं भोजन करती हो। इससे मैं बहुत प्रसन्न हूँ। मेरा व्रत करने व कथा सुनने से निर्धन को धन और बांझिन स्त्रियों को संतान की प्राप्ति होती है। स्वप्न में उस वृद्धा को ऐसा वरदान देकर भगवान सूर्य अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व उस वृद्धा की आँख खुली तो वह अपने घर के आँगन में सुंदर गाय और बछड़े को देखकर हैरान हो गई। गाय को आँगन में बांधकर उसने जल्दी से उसे चारा खिलाकर लाकर खिलाया। पड़ोसन ने उस वृद्धा के आँगन में बंधी सुंदर गाय और बछड़े को देखा तो वह उससे और अधिक जलने लगी। तभी गाय ने सोने का गोबर दिया। गोबर को देखते ही पड़ोसन की आँखें फट गईं। पड़ोसन ने उस वृद्धा को आसपास न पाकर तुरंत उस गोबर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपनी गाय का गोबर वहाँ रख आई। सोने के गोबर से पड़ोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई। गाय प्रतिदिन सूर्योदय से पूर्व सोने का गोबर किया करती थी और वृद्धा को उठने से पहले पड़ोसन उस गोबर को उठाकर ले जाती थी।
बहुत दिनों तक वृद्धा को सोने के गोबर के बारे में कुछ पता ही नहीं चला। वृद्धा पहले की तरह हर रविवार को भगवान सूर्य देव का व्रत करती रही और कथा सुनती रही। लेकिन सूर्य भगवान को जब पड़ोसन की चालाकी का पता चला तो उन्होंने तेज आंधी चलाई। आंधी का प्रकोप देखकर वृद्धा ने गाय को घर के भीतर बाँध दिया। सुबह उठकर वृद्धा ने सोने का गोबर देखा तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ। उस दिन के बाद वृद्धा गाय को घर के भीतर ही बांधने लगी। सोने के गोबर से वृद्धा कुछ ही दिन में बहुत धनी हो गई। उस वृद्धा के धनी होने से पड़ोसन बुरी तरह जल भुनकर राख हो गई। जब उसे सोने के गोबर पाने का कोई रास्ता नहीं सूझा तो वह राजा के दरबार में पहुँची और राजा को सारी बात बताई। राजा को जब वृद्धा के पास सोने के गोबर देने वाली गाय के बारे में पता चला तो उसने अपने सैनिक भेजकर वृद्धा की गाय को लाने का आदेश दिया। सैनिक उस वृद्धा के घर पहुँचे। उसमें वृद्धा सूर्य भगवान को भोग लगाकर स्वयं भोजन ग्रहण करने वाली थी। राजा के सैनिकों ने गाय खोली और अपने साथ महल की ओर ले चले। वृद्धा ने सैनिकों से गाय को न ले जाने की प्रार्थना की। वह बहुत रोई चिल्लाई, लेकिन राजा के सैनिक नहीं माने। गाय के चले जाने से वृद्धा को बहुत दुख हुआ। उस दिन उसने कुछ नहीं खाया और सारी रात सूर्य भगवान से गाय को पुनः प्राप्त करने हेतु प्रार्थना करने लगी। दूसरी ओर राजा गाय को देखकर बहुत खुश हुआ। अगले दिन सुबह जैसे ही वह उठा, सारा महल गोबर से भरा देखकर घबरा गया। उसी रात भगवान सूर्य ने उसके सपने में आकर कहा कि राजन, यह गाय वृद्धा को लौटाने में ही तुम्हारा भला है। रविवार के व्रत से प्रसन्न होकर ही मैंने उसे यह गाय दी है। सुबह होते ही राजा ने वृद्धा को महल में बुलाया और उसका, उसे धन के साथ सम्मान सहित गाय लौटा दी और क्षमा मांगी। इसके बाद राजा ने पड़ोसन को दंड दिया। इतना करने के बाद राजा के महल से गंदगी दूर हो गई। उसी दिन राजा ने राज्य में घोषणा कराई कि सभी स्त्री पुरुष रविवार का व्रत किया करें। रविवार का व्रत करने से सभी लोगों के घर धन धान से भर गए, चारों ओर खुशहाली छा गई, सभी लोगों के शारीरिक कष्ट दूर हो गए। एक वर्ष या पाँच वर्ष तक इसी प्रकार RAVIVAAR VRAT करने के बाद इसका उद्यापन करना चाहिए। इसी सबसे सभी सभी पापों का विध्वंस होता है। इससे मनुष्य को धन, यश, मान सम्मान तथा आरोग्य प्राप्त होता है। इस व्रत के करने से स्त्रियों का बांझपन दूर होता है। इस व्रत के करने से मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आप लोगों को कहानी कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।